हेलो गाइस तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ पांच ऐसे शर्ट के बारे में जो हर एक बंदे के बात होना बहुत ज़रूरी है यह पांच शर्ट कौन से है और क्यों इतना इंपोर्टन है यह पूरा मैं डीटेल में बता हूँ इसलिए वीडियो को पूरा एंड तक दे इसलिए यह स्लिम बंदे पे भी सूट होता है और जो थोड़े बंदे थोड़े बल्की होते हैं इसका कॉलर जिसे हम कहते हैं क्यूबन कॉलर शर्ट जब कभी आपको कोई बंदा देखता है यह शर्ट पहनने के बाद जो सबसे पहले उसकी जो नजस जाती हो इसके कॉलर कुलर जाती जो इसके वाज़े से व wrench लगता है है 10ck10 यह हमेशा ट्रेडं में होता है अगर बात करें मिले घरट अईब हम बात करें करें पांसल बात की तो यह तभी ट्रेंड में रहेगा इसलिए इस लिए डेनिम श्यवर्ट आप के वाल्यूयों कर दो दो रहे हैं एक नेवी ब्लू डेनिम एक वाइट शूज एक ब्लैक वाच और एक ब्लैक चश्मा जो भी एवीटेर या फी वेफेरर कुन सा भी यह वाला आउटफिट एक बार ट्राय करो ट्रस्ट मी सबसे बेस आउटफिट है अब तक अब इससे ज़ादा कूल आउटफिट ना कभी था ना कभी होगा एक वाइट फॉर्मल शृट कफलिंग वाला होना बहुत ज़रूरी है अगर आपको थोड़ा अलग दिखना है थोड़ा आउट ऑफ दा बॉक्स लगना है तो एक कफलिंग वाला शृट वाइट में होना बहुत ज़रूरी है और अगर आप ब्लेजर पहन रहे तब तो चेक्स शट नो मैटर वह कौन से टाइप का चेक्स है छोटा चैक्स है या भी बड़ा चैक्स है जब कभी हम लेड़ करने का सोचते हैं तो चेक्स शट सबसे बेस्ट ऑप्शन होता है लेरें के लिए इसलिए आपके आउटफिट में या फी वाल्डूरूप में एक चैक् पांच वे नमबर पर है ब्लैक शट अगेन एक फॉर्मल होना चाहिए और एक कैजूल होना चाहिए अगर आप कैजूल शट पहन रहें तो उससे ग्रे डैनिम के साथ पहनो ग्रे और ब्लैक का बेस्स कॉम्बिनेशन और फॉर्मल शट कफलिंग वाला मताब बलेजर आप अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसे लाइक करें लाइक करने से हमें मोटिवेशन मिलता है अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन दबा दो ताकि मैं जब कभी भी नए वीडियो अपलोड करो आपको नोटि झाल पर आपको नोटा है